तो दोस्तों वैक्सीन जो बहुत ज़रूरी है मुर्गियों को, बतख को और बकरियों को करने का, और वैक्सीनेशन हमें टाइम टू टाइम करना बहुत ज़रूरी है अगर हम फार्मिंग को बड़े स्तर पे करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर किसी कारण से हमें वैक्सीन अवेलेबल ना हो पाए और वैक्सीन ना मिल पाए या फिर किसी कारण से मिस्टेक कर गए हम और वैक्सीन की उपलब्धता नहीं हो पाई, जैसे बतख के वैक्सीन जल्दी अवेलेबल नहीं हो पाते हैं, मुर्गियों के मिल जाते हैं लेकिन बतख के नहीं मिल पाते हैं, तो दोस्तों इस कंडीशन में हमें क्या करना है और कैसे अपने फार्म को हमें सेपरेट बना के रखना है और कैसे कोई वायरल डिजीज़ हमारे फार्म पे ना आए उसके लिए हमें क्या देख रेख करनी है। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सागर और मैं स्वागत करता हूं आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है आत्मनिर्भर भारत। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं कभी किसी भी वीडियो में किसी भी फार्मर को ये नहीं बताता हूं कि अगर आप फार्मिंग स्टार्ट करना चाहते हैं बड़े स्तर पे तो रिस्क ना ले। वैक्सीन का जो समय होता है डक्स के लिए, इसमें दो वैक्सीन लगती है, एक डक प्लेग की और एक डक कॉलेरा की। तो दोस्तों आपको दोनों ही वैक्सीन कर लेना है। मुर्गियों में रानीखेत, गुम्बेरो, फॉल पॉक्स आदि आदि के वैक्सीन लगते हैं और बकरियों में आपका पीपी पीपीआर का, एफएमडी का और ईटी का वैक्सीन जो लगता है, जो टाइम है, जो शेड्यूल है, उस शेड्यूल में कर लेना चाहिए। लेकिन कुछ कारण से दोस्तों कोई कोई फार्मर को वैक्सीन अवेलेबल नहीं हो पाता है, निश्चित समय पे नहीं मिल पाता है और वैक्सीन की किल्लत भी मार्केट में हमेशा रहती है, कभी-कभी सही डोज नहीं मिल पाता है। तो कैसे उस बीच में हम अपने फार्म को सुरक्षित रखें बिना वैक्सीन किए हुए। तो दोस्तों देखिए, दो तीन पॉइंट मैं बताना चाहता हूं आपको। अगर आप भी उस बात पे ध्यान देते हैं, अगर आप भी उस तरह से वैक्सीनेशन अगर नहीं किए हैं और अपने फार्म को चला रहे हैं तो दो तीन चीज़ें आपको ज़रूर ध्यान देनी पड़ेगी। सबसे पहला बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो बायोसिक्योरिटी होता है, फार्म के अंदर का बायोसिक्योरिटी, अगर आप वैक्सीनेशन नहीं किए हैं तो आपको बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि अपनी बायोसिक्योरिटी को मेंटेन करना। बायोसिक्योरिटी का कहने का मतलब होता है दोस्तों, जो आपके फार्म का अंदर है, जो आप आ, अपने फार्म के अंदर, मतलब आपका डक फार्म है, deshi Murgi palan है, या फिर आप goat Farming कर रहे हैं, आप किसी भी सेक्टर में हैं, तो आप कोशिश करें, कोशिश आपको करना ही है कि आप जो बाहर के विजिटर हैं, बाहर से कोई व्यक्ति आता, कोई थर्ड पर्सन आता है या फिर कोई फार्म वाला आता है या किसी भी अदर पर्सन को, आप जल्दी उसको एंट्री ना होने दें फार्म के अंदर, ना ही होने दें। अगर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है आपके फार्म के अंदर आना तो उसको सैनिटाइज़ कर लीजिए, उसके पैरों और हाथों को आप सैनिटाइज़ करवा लीजिए और उसके बाद अंदर लेके आइए, तो आपको थोड़ा सा जो आपके वायरल डिजीज़ हैं वो सब के आने के चांसेस कम होते हैं। क्योंकि दोस्तों देखिए, मुर्गियों में जो रानी खेत गुम्बेरों का बीमारी है वो अचानक से आपके फार्म में नहीं आता, कोई बर्ड के थ्रू आपके फार्म पे आता है या फिर किसी आदमी के थ्रू आपके फार्म के पर आता है। तो दोस्तों आप कोशिश करें कि अपने जो फार्म को, अपने फार्म को कोशिश करें कि वहाँ पे आप ज़्यादा विजिटर को आने ना दें और कोशिश करें कि अपने फार्म को थोड़ा सा जो बाहरी लोगों हैं उन लोगों से दूर रखें। इसके बाद दोस्तों एक और पॉइंट देखिए, कभी-कभी ये होता है कि आ, जैसे आपका मुर्गी फार्म है, बतख फार्म है या फिर बकरी फार्म है, तो ज़रूरत पड़ता है आपको बाहर से कुछ बर्ड्स लाने का, बाहर से कुछ जानवर लेके आने की। तो दोस्तों देखिए, आपने तो अपने फार्म में वैक्सीन किए हैं या फिर नहीं किए हैं, लेकिन अगर कहीं और से आप लेके आ रहे हैं तो उसका गारंटी नहीं कि उसमें भी वैक्सीन हुआ है कि नहीं हुआ। तो इस बीच में दोस्तों क्या होता है कि कभी-कभी फार्मर्स थोड़े से सस्ते मिल जाते हैं कोई कोई बर्ड्स या फिर कोई जानवर, तो उसको लालच में आके ख़रीद लेते हैं और जो अपने फार्म पे ले आते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि आ, उनको जल्दी पता नहीं चलता है कि इस इसके जिस बर्ड में कोई रानी खेत की बीमारी है या फिर बतख में डक फ्लेग या डक कॉलेरा की बीमारी है या फिर बकरी में पीपीआर या फिर ईटी या फिर किसी और वायरल डिजीज़ का बीमारी है, तो वो पता नहीं चलता है और आप ला के डायरेक्ट से अपने फार्म पे उसको रख देते हैं, जिसके कारण से भी क्या होती है जो डिजीज़ हैं उसको फैलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं और आपका जो फार्म है लगभग लगभग इन्फेक्टिव हो जाता है और आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों आप कोशिश करें कि अगर ज़रूरत है आपको दूसरे के यहाँ से फार्म से, दूसरे बाज़ार से, मार्केट से कहीं से बर्ड्स लाने की ज़रूरत है, आपको नए जानवर लाने की ज़रूरत है अपने फार्म पे, बकरे बकरियाँ या फिर मुर्गे मुर्गियाँ बतख अगर नए आप ऐड करते हैं तो आप कोशिश करें उसको लगभग सात से दस दिन उसको अलग क्वारंटाइन रखें। हो सके तो पंद्रह दिन तक आप उसको अलग बैच में, अलग फार्म से थोड़ा सा हट के आप उसको अपने जो बर्ड्स हैं, अपने जो जानवर से उन लोगों से हट के रखने की कोशिश करें। अगर आप ऐसे कोशिश करते हैं तो आपका जो कोई भी डिजीज़ है, मतलब कोई वायरल डिजीज़ है जिसका लगभग इलाज नहीं हो सकता है, तो वो वैसे डिजीज़ से आप अपने फार्म को बचा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एक अंतिम तरीका ये है वायरल डिजीज़ से बचने का कि देखिए कोई भी बीमारी ऐसे ही नहीं आता है, बीमारी आने का बहुत सारे कारण होते हैं और सबसे ज़्यादा जो बीमारी आने का एक और कारण होता है वो है गंदगी। अगर आप अपने फार्म में गंदगी रखते हैं और ख़ासकर आप अपने जो ड्रिंकर फीडर हैं उसको पर डे नहीं साफ़ करते हैं तो भी बहुत चांसेस होते हैं आपके फार्म में डिजीज़ फैलने के। तो दोस्तों आप कोशिश करें कि जो आपके ड्रिंकर फीडर हैं उसको आप पर डे साफ़ करें, अच्छा से साफ़ सफाई रखें। और इसके बाद जो आपका फार्म का अंदर जो बेड है जहाँ पे रात में नाइट शेल्टर जिसको बतख को बोलते हैं, या फिर मुर्गियों के लिए जो हम लोग बेड तैयार करते हैं, या फिर बकरियों का जहाँ पे आपका रहना है रात में, वो जगह सभी जानवरों पे एक ही चीज़ लागू होता है दोस्तों, नमी रहित होना चाहिए, मतलब नमी उसमें नहीं होना चाहिए, एकदम सूखा जगह रखें। मतलब अगर वो जगह सूखा है तो उसको आप, मैं आपको बता रहा हूँ, आपको लगभग 80% चांस है कि आपके फार्म में कोई डिजीज़ आएगी भी तो जल्दी से फैलेगी नहीं। लेकिन दोस्तों अगर आपके फार्म में नमी है तो डिजीज़ फैलते भी बहुत ज़्यादा ज़ोर से हैं और मतलब आप उसको रोक नहीं पाते हैं। तो आप कोशिश करें कि अगर आपके फार्म पे आ, जो बेड है जहाँ नाइट शेल्टर है, जहाँ मुर्गे मुर्गियाँ रात में रहती है या फिर बत्तख रात में रहती है या फिर बकरी रात में, उस जगह को पूरा नमी रहित रखें, सूखा रखें एकदम, उसमें उसका बेड अच्छा से तैयार करें, साफ़ सफाई हमेशा रखें। आप चूना और ब्लीचिंग पाउडर का समय समय पे छिड़काव करते रहें। दोस्तों यही जानकारी थी इस वीडियो में। अगर ये जानकारी अच्छी लगी, अगर आप भी duck Farming या deshi Murgi palan से जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, धन्यवाद।